Hello everyone, welcome to make it easy. So आज का हमारा टॉपिक रहेगा Steam Chest. Steam Chest क्या होता है और जो ये Steam Chest होता है एक्चुअल में ये टर्म जो है स्टीम इंजन में भी यूज़ होता है और steam turbine में भी यूज़ होता है। तो दोनों के लिए हम समझेंगे कि ये Steam Chest होता क्या है। सबसे पहले हम इसको अगर डिफाइन करें तो Steam Chest इस तरीके का एक पीस होता है, एक तरीके का ये सिलेंडर का इंटीग्रल पार्ट होता है जिसके अंदर अगर हम बात कर रहे हैं स्टीम इंजन की, देखिए सबसे पहले हम Steam Chest जो टर्म है वो हम समझ रहे हैं स्टीम इंजन के लिए। तो स्टीम इंजन में क्या होगा, एक सिलेंडर का इंटीग्रल पार्ट होगा Steam Chest, जिसके अंदर जो स्लाइड वेल्व है, स्लाइड वेल्व का काम होता है कि वो बैक एंड फोर्थ मोशन करती है और जो भी स्टीम सप्लाई हो रही होती है बॉयलर से उसको पहुंचाती है कहां तक, सिलेंडर तक, पिस्टन सिलेंडर अरेंजमेंट तक, ताकि आपकी रेल जो है वो मूव करना स्टार्ट करे। हमने कहा यहाँ पे Steam Chest होगा जिसमें स्लाइड वेल्व लगी होगी, वो बैक एंड फोर्थ मूव करेगी, जिसके कारण जो भी स्टीम है उसकी सप्लाई होगी किसमें, पिस्टन सिलेंडर अरेंजमेंट में, और साथ ही साथ एग्जॉस्ट भी ये वेल्व करती है। किस तरीके से हम इसको देखेंगे तो यहाँ पे हम दो तरीके से डिफाइन कर सकते हैं। यहाँ पे लिखा है कि Steam Chest एक क्लोज चैम्बर है जो कि इंटीग्रल पार्ट होता है किसी सिलेंडर का। ये स्टीम सप्लाई करता है with the help of movement of slide valve. और दूसरी डेफिनेशन, ये एक चैम्बर है जिस जो कि स्टीम इंजन में यूज होता है और इसकी मदद से स्टीम जो है वो पास होती है किस तरीके से, स्लाइड वेल्व या फिर पिस्टन वेल्व जब मूवमेंट करती है बैक एंड फोर्थ तो क्या करती है वो बॉयलर से सिलेंडर में स्टीम को भेजती है। देखिए कुछ इस तरीके से होता है हमारा। यहाँ पे देखिए ये है हमारा स्टीम पाइप, ठीक है, और ये है हमारा Steam Chest, और यहाँ से आपका एग्जॉस्ट होगा जो भी आपका स्टीम एग्जॉस्ट होनी होगी। तो इसको हम देखें, ये है हमारा पार्ट Steam Chest इस तरीके से, ठीक है। तो यहाँ पे आप देखें अगर Steam Chest कहाँ पे होता है, ये है हमारा पिस्टन सिलेंडर अरेंजमेंट और इसके ऊपर जो ठीक ये पार्ट है ये है Steam Chest. कौन सा, जो ये पिस्टन सिलेंडर अरेंजमेंट है इसके ऊपर जो पार्ट है वो हमारा होता है Steam Chest. तो Steam Chest के अंदर हमने कहा एक वेल्व होगी जिसको हम स्लाइड वेल्व कहते हैं, वो बैक एंड फोर्थ मूवमेंट करेगी। तो यहाँ से जो भी सैचुरेटेड स्टीम या सुपर हीटेड स्टीम आएगी वो पास होगी किसमें, सिलेंडर में। किसकी मदद से, जो भी स्लाइड वेल्व है उसकी मदद से। और साथ ही जैसे ही एग्जॉस्ट होना होगा ये स्लाइड वेल्व क्या करेगी, इसके अंदर स्टीम जाएगी और वो उसको एग्जॉस्ट भी करती है। तो इसमें आ, ये जो स्लाइड वेल्व है उसका काम ये है कि यहाँ फ्रेश स्टीम लाना और साथ ही जो स्टीम एग्जॉस्ट करनी है, ठीक है, जब वो वर्क आपको दे देगी पिस्टन पे तो उसके बाद उसको एग्जॉस्ट भी करना। देखिए इस तरीके का मूवमेंट होता है। ये हमारा जो ऊपर वाला ये जो सिलेंडर है ये है हमारा Steam Chest, Steam Chest.
और इसके नीचे का जो पार्ट है ये हमने कहा पिस्टन सिलेंडर अरेंजमेंट है। तो यहाँ पे क्या होगा, हमने कहा जो भी स्टीम, फ्रेश स्टीम आएगी वो स्टीम एंटर करेगी, स्टीम स्लाइड वेल्व लगी है तो उसकी मदद से वो क्या करेगी, नीचे जाएगी। ए, एक तरफ आपका फ्रेश स्टीम आएगी और दूसरी तरफ क्या होगा, जो भी एग्जॉस्ट होनी होगी वो स्लाइड वेल्व की मदद से पीछे से आपका एग्जॉस्ट करेगी। सबसे पहले क्या हो रहा है, हमने कहा यहाँ से आपका फ्रेश स्टीम आ रही है और फ्रेश स्टीम जब आ रही है तो फिर वो आपको कुछ वर्क देगी इस पर, तो ये एक्सपेंड करेगा और इधर से आपका क्या होगा, जो भी एग्जॉस्ट है वो पीछे के रास्ते निकल जाएगी, तो एग्जॉस्ट स्टीम आपकी निकल जाएगी जो कि यूज हो चुकी है। और फिर क्या होगा, फिर यहाँ आपकी फ्रेश स्टीम भरेगी इस तरीके से, यहाँ आपकी फ्रेश स्टीम आएगी और यहाँ से आपका स्टीम जो है एग्जॉस्ट होगी। तो ये चलता रहता है और इस तरीके से आपका ये मूवमेंट होता है। अब देखिए दूसरा हमने कहा Steam Chest यूज होता है steam turbine के लिए। पहला हम समझ गए स्टीम इंजन के लिए कैसे यूज होता है और steam turbine के लिए कैसे यूज होता है। अब हम समझें अगर, तो Steam Chest इसमें एक लार्ज वॉल्यूम वेसल है जिसका काम यहाँ पे भी स्टीम सप्लाई करने का है, ठीक है। ये एक तरीके की केसिंग है जिसके अंदर आपकी कंट्रोल्ड वेल्व्स रहती हैं जिनको थ्रॉटल वेल्व भी कहते हैं। तो ये जो सीट वेल्व्स हैं या कंट्रोल्ड वेल्व हैं या फिर थ्रोटल वेल्व हैं, इनका काम है कि स्टीम को स्टीम को सप्लाई करना टरबाइन में जितने अमाउंट में हमें स्टीम चाहिए उस तरीके से, ठीक है ना, और जिस रेट से चाहिए उस तरीके से जो हमारा कंट्रोल्ड वेल्व है वो स्टीम को सप्लाई करेगी। तो सबसे पहले स्टीम एंटर होगी उस केसिंग में जहां पे आपका Steam Chest होगा। इस तरीके से आप देख सकते हैं दो तरीके के हमारे Steam Chest होते हैं, एक है ओवरहेड Steam Chest, तो यहाँ पे से आपकी दोनों साइड से स्टीम एंटर हुई और जब स्टीम एंटर हुई तो उसके बाद आपका ये पूरा पोर्शन, आपका ये जो पूरा चैम्बर है या पूरी केसिंग है, ये हमारा Steam Chest है जिसके अंदर आपका कंट्रोल वेल्व्स हैं जिनका काम है कि स्टीम को उतनी ही अमाउंट में steam turbine तक पहुंचाना जितना कि चाहिए है। और दूसरा आपका है यहाँ पे साइड माउंटेड Steam Chest, तो ये भी Steam Chest है जिसमें कंट्रोल वेल्व्स लगी हैं और यहाँ पे फिर एडमिशन नोजल है जिसकी मदद से टरबाइन तक आपकी स्टीम जाती है। तो ये हमारे Steam Chest होते हैं, देख सकते हैं आप इस तरीके का Steam Chest होता है। ये इसकी पूरी केसिंग है, ठीक है। यहाँ पे स्टीम इनलेट है दोनों साइड से और यहाँ पे ये सारी सीट वेल्व्स हैं आपकी, ठीक है ना, जिनको आप वेल्व सीट कहते हैं। तो देखिए यहाँ पे क्वेश्चन है, which of the following does not relate to steam engine. तो क्रैंक शाफ्ट आपका रिलेटेड है, क्रॉस हेड भी आपका रिलेटेड है, यहाँ पे आप देख सकते हैं क्रॉस हेड, और क्रैंक शाफ्ट तो होती ही है, तो ये आपका क्रैंक शाफ्ट भी होती है, क्रॉस हेड होता है और Steam Chest भी होता है। पर स्टीम सेपरेटर जो है वो स्टीम इंजन में नहीं होता है, वो किस में होता है, steam turbine में होता है।
steam turbine में होता है। तो यहाँ पे आंसर क्या रहेगा? स्टी, स्टीम सेपरेटर। और steam turbine में क्या काम होता है इसका? इसका काम ये होता है कि जो भी वाटर ड्रॉपलेट मौजूद हैं स्टीम में, उसको किसी तरीके से बाहर निकालना, उसको सेपरेट करना। एक तरीके का ये ड्रायर है या मॉइस्चराइजर है, जिसका काम ये है कि steam turbine में जो भी स्टीम जा रही है उसमें अगर वाटर ड्रॉपलेट बहुत हाई वेलोसिटी से जाएगा और ब्लेड से टकराएगा तो वो उससे इम्पिंज करेगा, यानी कि कोलाइड करेगा, तो उससे क्या होगा, उसमें इरोड वो हो सकती है। तो उस इरोजन को बचाने के लिए हमारे पास स्टीम सेपरेटर होता है। तो हमने कहा कि इसका आंसर रहेगा स्टीम सेपरेटर। बाकी सारे जो टर्म है ये हमें स्टीम इंजन में, और ये जो Steam Chest है ये तो हम steam turbine में भी पढ़ते हैं और स्टीम इंजन में भी पढ़ते हैं। सो I hope आपको क्लियर होगा।